एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर थर्ड लेके आ गया हूँ। गाइस ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझना जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। इसमें कह रहा है obtained all other zeros of expression दिया हुआ है if two of its zeros are इतना एंड इतना, मतलब under root five by three and minus under root five by three. Guys मैं उससे पहले एक चीज़ बता देता हूँ, जो किसी भी पॉलिनोमियल में ये जो है, ये एक जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है, ये थ्री एक्स का power four plus six x का क्यूब फिर minus two x square minus ten x minus five, तो ये एक पॉलिनोमियल है। तो मैं आपको बताता हूँ, आपको पता होगा जिसका डिग्री क्या होता है। डिग्री वो होता है जो इनमें से जो सबसे हाईएस्ट पावर होता है उसे हम क्या कहते हैं, डिग्री कहते हैं। तो गाइस आपको दिख रहा होगा इसका सबसे हाईएस्ट पावर क्या है, फोर, यानी कि फोर क्या है, इसका डिग्री है, ठीक है। तो किसी भी एक्सप्रेशन में जितना डिग्री होता है, डिग्री जो आता है, यानी कि इसका डिग्री फोर है तो इसके फोर जीरो निकलेंगे, ठीक है। हमने Quadratic इक्वेशन का करा था जिसमें सिर्फ टू होता है हाईएस्ट पावर, तो इसमें टू जीरो निकलते थे, दो एक्स की वैल्यू निकलती थी, लेकिन इसमें डिग्री कितना है, फोर, यानी कि सबसे हाईएस्ट पावर जो है वो फोर है। तो, तो इसमें क्या होगा, एक्स की जो है वो चार वैल्यू निकलेगी। तो इसमें कह रहा है जो एक्स की चार वैल्यू होगी जिसमें से दो वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, तो इसके और दो वैल्यू आप निकालो, ठीक है। तो गाइज अगर आप इसे ध्यान से समझोगे तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट के साथ मैं अभी आपको बताऊंगा, आप इसे बस ध्यान से समझना। तो हमारे पास जो दो जीरो है वो दिया हुआ है root five by three and minus under root five by three. तो हम इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखो गाइज मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, जैसे मान लो यहाँ पर x का वैल्यू जो है वो टू दिया हुआ है और माइनस टू दिया हुआ है, मान लेते हैं। तो ये जो टू और माइनस टू कहाँ से आता है, इसका एक्सप्रेशन होता है, एक होता है x माइनस टू, ठीक है, और एक होता है x plus two equal to zero. अगर ऐसा होता है तभी तो हम एक बार लिखते हैं x minus two equal to zero, तो इससे क्या आ जाता है, x का वैल्यू टू आ गया, टू को उठा इधर लाया तो, और फिर ये इसके इक्वल में हम क्या लिखते हैं, x plus two equal zero, तो x equal कितना आ जाता है, ये माइनस टू इधर जाएगा तो टू, तभी तो ये x का वैल्यू टू और माइनस टू आया। गाइस आप समझ रहे हो ना, तो x का वैल्यू टू और माइनस टू कैसे आया, तो गाइस इसमें क्या है, थोड़ा उल्टा है, तो इसमें x का दो वैल्यू दिया हुआ है, तो मैं क्या करूंगा, इसको इस फॉर्म में लिख दूंगा, लिख सकता हूँ ना आपको, I hope आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो अगर ये दो जीरोस दिए हुए हैं तो इसको हम इस इस एक्सप्रेशन में हम इसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे इस एक्सप्रेशन में इसे लिख देता हूँ। तो मैंने क्या करा, इसको इस एक्सप्रेशन में लिख दिया x minus under root five by three, क्योंकि गाइस देखो ये अगर जीरो है, इसके इक्वल आप जीरो करते हो तो इसमें से x की value root five by three आएगा जो कि है एक, और उसके बाद अगर इसको आप इक्वल जीरो लिखोगे तो ये आ जाएगा minus under root five by three. तो वही चीज़ लिखा है मैंने, सेम लिखा है। I hope आपको समझ में आएगा, अगर आपको नहीं आया समझ में तो मैं दोबारा आपको बता देता हूँ।
यहाँ पर जो है ये जो अगर मान लो x का वैल्यू टू और माइनस टू दिया हुआ है तो x minus two और x plus two equal zero होगा, तभी तो इसी एक्सप्रेशन को सॉल्व करके x equal to और माइनस टू आया है। तो सिमिलरली मैंने यहाँ पर इसे लिख दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब आप देखो आपको ना एक फॉर्मूला याद आ रहा होगा और वो फॉर्मूला क्या है, और वो फॉर्मूला है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो ए प्लस बी और a minus b equal to कितना होता है, a square minus b square होता है, a square minus b square. तो ये भी देखो ए माइनस बी और ए प्लस बी, यानी कि मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ मैं एक बार एक्स का स्क्वायर और एक बार लिख सकता हूँ मैं minus root five by three का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ और इक्वल जीरो यहाँ पर है। ठीक है, आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो अब हम क्या करते हैं, देखो अब x का स्क्वायर क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर हो गया, x का स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा माइनस, देखो तो अंडर रूट में है ये ना, ये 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 सॉरी ये कंप्लीट है, ये कंप्लीट है। तो अगर ये कंप्लीट है तो ये क्या हो जाएगा, ये रूट से ये स्क्वायर से ये टू रूट कट जाएगा, तो ये आ जाएगा five by three equal zero. ठीक है, ये इतना आ गया। अब देखो अब हमें क्या करना है, अब ये जो वैल्यू है तो मैंने क्या करा, अब यहाँ पर लेट कर लिया जो पी एक्स है, जो पॉलिनोमियल अभी पॉलिनोमियल जो दिया हुआ गिवन है सवाल में, तो ये मैंने लेट कर लिया पी एक्स की वैल्यू इतनी है, और इसको x square minus five by three को हमने जी एक्स मान लिया। ठीक है, x square minus five by three को हमने जी एक्स मान लिया है। उसके बाद मैंने क्या करा, divide p x by g x, ये पी एक्स में जी एक्स से मैं क्या कर रहा हूँ अब डिवाइड कर दूंगा। गाइस आपको इसको एक और इजी तरीका है, अगर आपको ये फाइव बाय थ्री से डिवाइड करने में प्रॉब्लम होगी तो इस थ्री को हटाने के लिए आप क्या करोगे, दोनों साइड थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा three x square minus five, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, तब आपका सवाल हो जाएगा three three x square minus five ऐसे हो जाएगा। ठीक है, तो आप दोनों तरीके से सवाल कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ, इसे डायरेक्ट ही कर देता हूँ, उसके बाद मैंने इस मेथड से भी मैं आपको बता दूंगा इसी वीडियो में, लेकिन मैं इसको क्या करता हूँ डायरेक्ट बता देता हूँ। तो अगर मैं x square minus five by three से, से मैं डिवाइड करता हूँ तो गाइज देखो हमने बताया, मैंने आपको बताया था इसको करने का क्या तरीका है। इसका जो पहला और ये टर्म है इन दोनों को हमें सेम करना होता है। तो गाइज देखो यहाँ पर थ्री एक्स का पावर फोर है और यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है। ठीक है, तो अगर इसमें अगर मैं एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दूं तो एक्स फोर हो जाएगा और थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो थ्री एक्स स्क्वायर से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं, देखो गाइस ये क्या है, X square minus five by three, इसमें क्या करना है हमें? थ्री एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है, थ्री एक्स स्क्वायर। तो ये थ्री एक्स स्क्वायर जो है ये एक बार इससे भी मल्टीप्लाई होगा और एक बार इससे भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इससे अगर इसमें मल्टीप्लाई करूँगा तो थ्री थ्री एक्स का पावर फोर हो जाएगा और माइनस देखो ये थ्री और थ्री इसमें अगर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये थ्री और थ्री कट जाएगा, तो क्या बचेगा? Five x square minus five x square बचा। तो हमने कितने बार में किया? थ्री एक्स स्क्वायर किया है, थ्री एक्स स्क्वायर किया तो आंसर क्या आया? थ्री एक्स का पावर फोर, थ्री एक्स का पावर फोर और माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। तो गाइज यहाँ पर माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, ये स्क्वायर वाले के नीचे हमें लिखना है, ठीक है। इसे अब क्या कर देंगे हम? माइनस कर देंगे। तो अगर आप माइनस करोगे तो इसका क्या हो जाएगा? साइन चेंज हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो ये और ये कैंसिल हो गया, ठीक है। जो ये सिक्स एक्स क्यूब है इसे आप क्या कर लो, उतार लो। सिक्स एक्स क्यूब मैंने उतार लिया। तो अब अब देखो यहाँ पर है प्लस फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स है, तो इन दोनों में माइनस हो जाएगा और साइन प्लस का होगा क्योंकि प्लस वाला बड़ा है, तो ये आ जाएगा three x square. Five x square में से टू एक्स स्क्वायर गया तो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, और जो है वो उतार दो टेन एक्स माइनस फाइव। अब फिर से वही स्ट्रेटजी आपको अपनाना है, जो ये सिक्स एक्स क्यूब है और ये एक्स स्क्वायर है, तो इन दोनों को कैसे आप सॉल्व सेम करोगे। तो अगर मैं इसमें सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई कर दूँ, सिक्स एक्स से, तो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर करके बता देता हूँ। सिक्स एक्स से मैं इसमें मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो सिक्स एक्स से मैंने अगर मल्टीप्लाई करा तो देखो ये सिक्स एक्स और एक्स स्क्वायर है तो सिक्स एक्स क्यूब हो जाएगा, माइनस सिक्स एक्स से इसमें भी मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव बाई थ्री में भी, तो यहाँ से थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, तो यहाँ पर क्या बच गया फाइव टू ज़ा टेन एक्स, तो ये ये हो गया हमारा सिक्स एक्स क्यूब और माइनस टेन एक्स बचा, ठीक है। अब ये कितने टाइम्स में आया, सिक्स टाइम्स में, सिक्स एक्स, तो मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ प्लस सिक्स एक्स कर दिया। तो आंसर क्या आया था हमारा six F six x cube, six x cube और माइनस टेन एक्स आया था। तो ये ये टेन एक्स इसके नीचे आ जाएगा क्योंकि ये भी एक्स का पावर वन है, ये भी एक्स का पावर वन, एक कैटेगरी के साथ हमें लिखना होता है। तो मैंने अब इसको क्या कर दूंगा, अब इसे हमें क्या करना है, साइन चेंज करना है। तो ये माइनस हो गया और ये क्या हो गया, ये प्लस हो गया। तो गाइस देखो इसमें ये और ये कैंसिल हो गया, इसमें ये और ये भी कैंसिल हो गया, तो बचा क्या हमारे पास three x square minus five, यही बचा three x square minus five. अब फिर से वही स्ट्रेटजी हमें करना है, यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, तो इसमें अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूँ, अगर मैं इसमें थ्री से सिर्फ मल्टीप्लाई कर दूं तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। मुझे थ्री एक्स स्क्वायर चाहिए भी, तो मैं अभी बताता हूँ क्या होगा इसको मल्टीप्लाई करने के बाद। तो अगर मैं x square minus five by three को थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो ये आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, थ्री से इसमें मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस देखो ये थ्री और थ्री कट जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ फाइव बचेगा, तो three x square minus five. तो किससे मल्टीप्लाई करा मैंने, प्लस थ्री से, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्या, प्लस थ्री, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ आ गया three x square minus five, ठीक है। अब इसको क्या करो, सॉल्यूशन कर दो। तो अगर आप इसको सॉल्यूशन करोगे तो ये आ जाएगा माइनस, ये हो गया प्लस, तो ये और ये कट गया, ये और ये कट गया, बचा हमारा जीरो, ठीक है। अब जीरो बचा। अब गाइज हमें क्या करना है, अब ये जो हमारा कोशिएंट आया है, ये ये जो हमारा कोशिएंट आया है, अब मैं क्या करूँगा, कोशिएंट को मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड से इसे सॉल्व करूँगा और इसे सॉल्व करने के बाद x की दो वैल्यू आ जाएगी। तो अभी मैं बताता हूँ अगले पेज पे। तो गाइस मैंने यहाँ पर कोशिएंट को लिख दिया है, तो मैंने कर दिया let three x square plus six x plus three equal to zero, क्योंकि अगर आप इसका मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड से करोगे तो आप इधर इसको आपको इक्वल जीरो मानना पड़ेगा। तो वही मैंने यहाँ पर कर दिया। अब इसे क्या करेंगे, जो वही वाला मेथड क्या करते हैं हम, पहले फर्स्ट टर्म और थर्ड टर्म को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो थ्री एक्स स्क्वायर और थ्री को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर। और नाइन एक्स स्क्वायर को आपको क्या करना है, दो पार्ट में कन्वर्ट करना है। जिन दो पार्ट में कन्वर्ट करने के बाद अगर मैं यहाँ पर थ्री एक्स और यहाँ भी थ्री एक्स कर देता हूँ तो थ्री थ्री एक्स और थ्री एक्स क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स हो जाएगा। और इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। यानी ये कंडीशन फॉलो कर रहा है, ये इन दोनों पार्ट्स को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये इसके इक्वल आना चाहिए, और इन दोनों पार्ट्स को अगर मैं प्लस करूँ या माइनस करूँ तो ये सिक्स एक्स आना चाहिए। तो यहाँ पर प्लस करना है हमें, तो सिक्स एक्स आ रहा है। तो गाइज मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, first term as it is लिखेंगे, थर्ड टर्म भी एज it is लिखेंगे और बीच में three x plus three x लिख देंगे। मैंने लिख दिया है three x square plus six x plus six sorry three x square plus three x plus three x plus three equal to zero. अब क्या करेंगे गाइस, दो दो का पेयर बना लेते हैं, इन दोनों का, इन दोनों का, और कॉमन ले लेते हैं। तो इसमें से थ्री एक्स कॉमन दिख रहा है मुझे, तो मैंने यहाँ से थ्री एक्स कॉमन ले लिया, तो क्या बचा, एक्स प्लस वन बचा। और इसमें से मैं क्या कर लेता हूँ, इसमें से मैं थ्री कॉमन ले लेता हूँ, तो प्लस थ्री मैंने कॉमन ले लिया, तो क्या बच गया, एक्स प्लस वन बच गया, इक्वल टू जीरो बच गया। अब देखो x plus one और x plus one ये दोनों भी कॉमन आ रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, x plus one मैं लिख देता हूँ, तो बच क्या गया, थ्री एक्स प्लस थ्री बच गया, three x plus three equal to zero, ठीक है। अब तो आपको आता ही होगा। अब क्या करना है हमें, एक बार इसके इक्वल जीरो लिख दो, मैं लिख देता हूँ x plus one equal zero और फिर three x plus three equal zero. अब यहाँ से x की दो वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा x इक्वल माइनस वन, क्योंकि अगर वन को आप शिफ्ट करोगे इधर तो ये माइनस वन हो गया, तो एक वैल्यू तो आ गया हमारा, है ना। और दूसरा क्या हो जाएगा, इसमें क्या करोगे आप, three x equal to minus three होगा, ये थ्री को आप इधर शिफ्ट करोगे तो माइनस थ्री होगा, यहाँ से एक्स इक्वल आ गया माइनस थ्री बाय थ्री, तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो माइनस वन आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू आ गया माइनस वन। तो गाइज दो तो दिया ही हुआ था और दो जीरोस क्या आ गया, एक माइनस वन और एक और सॉरी एक माइनस वन और एक ये मतलब दोनों माइनस वन ही आया आंसर, ठीक है। तो दो वैल्यू उधर था, दो जीरो जो हमने इस आंसर में दिया हुआ था और दो यहाँ पर हमारा निकल गया है। तो गाइज यही था क्वेश्चन और यहीं पे सवाल ये ख़त्म हो जाता है। और मैं आपको जो बताया था मैंने आपसे, तो आप इसमें क्या करोगे, थ्री से मल्टीप्लाई अगर कर देते हो तो three x square minus five होगा, ठीक है। थ्री एक्स स्क्वायर यहाँ पर सेम कुछ नहीं करना, सब कुछ ये रहेगा। यहाँ पर three x square minus five से आपको क्या करना है, डिवाइड करना है, तो आंसर सेम आएगा बिल्कुल। तो उस, उस तरीके से भी आप इसको आंसर माइनस वन और माइनस वन ही आएगा, तो उस तरीके से भी आप इसे बना सकते हो। अगर आपको उसी तरीके से बनाना हो तो आप कोई दिक्कत नहीं है, आप उसी तरीके से बना लो। Thank you guys, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।